नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि दुनिया भर में कुछ न कुछ ऐसा अजीबोगरीब और विचित्र होता रहता है जो कि लोगों को काफ़ी हैरान कर देता है और उसे देख करके लोग अचरज में पड़ जाते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ था ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले बैन के साथ। बैन की 2013 में कार से दुर्घटना हो गई थी, जिसके बाद बैन कोमा में चले गए थे। मेडिकल साइंस की भाषा में कोमा उस स्थिति को कहा जाता है जिसमें व्यक्ति अपनी सुध-बुध खो देता है और बेहोशी की हालत में चला जाता है। बैन को लगभग एक सप्ताह से भी ज़्यादा कोमा में रहना पड़ा था, लेकिन सबसे आश्चर्य और गजब की बात जब हुई जब बैन कोमा से बाहर आए। जब बैन कोमा से बाहर आए तो वहाँ पर कुछ ऐसा हुआ जिसने वहाँ पर मौजूद सभी लोगों को आश्चर्यचकित कर दिया। सिंपली कोई भी व्यक्ति जब नींद या फिर बेहोशी की हालत से बाहर आता है तो वो सबसे पहले अपनी नेटिव लैंग्वेज बोलता है, लेकिन बैन के साथ बिल्कुल अलग हुआ। बैन जब कोमा से बाहर आए तो बैन अपनी नेटिव लैंग्वेज को छोड़ करके चाइनीज़ बोलने लगे, जिसके कारण से उनके परिजन और वहाँ पर मौजूद उनके चिकित्सक काफ़ी हैरान हो गए कि आखिरकार भला ये कैसे हो सकता है कि कोई भी व्यक्ति कोमा से बाहर आते ही अपनी नेटिव लैंग्वेज को छोड़ करके एकदम से चाइनीज़ बोलना शुरू कर दे। बैन की इस अजीबोगरीब हरकत को देख करके उनका इलाज कर रहे चिकित्सकों ने जब बैन के परिवार के लोगों से बैन की हिस्ट्री के बारे में पूछा, तब बैन के परिवार के लोगों ने बताया कि बैन एक बार डेटिंग से जुड़े टीवी कार्यक्रम के लिए चीन जा चुके हैं, जिसके लिए उन्होंने बाकायदा चीनी भी सीखी थी। इसके लिए ऑस्ट्रेलिया से 10 पुरुष और 16 महिलाएं चीन गई थी। बैन की कार दुर्घटना होते ही बैन कोमा में चले गए थे, लेकिन जब वो कोमा से बाहर आए तब वो अपनी अंग्रेजी बोलने की क्षमता को पूरी तरह से खो चुके थे। डॉक्टर ने इस बात को कहा कि दुर्घटना के बाद बैन के मस्तिष्क में काफ़ी बदलाव हुआ है, जिसके कारण से उनके मस्तिष्क की संरचना पूरी तरह से बदल गई है और वो अपनी अंग्रेजी बोलने की क्षमता खो बैठे हैं। लेकिन बैन के कोमा से बाहर आते ही जैसे ही बैन चाइनीज़ बोलने लगे थे तो इस घटना ने उनके परिवार के लोगों और चिकित्सकों को काफ़ी हैरान में डाल दिया था और लोग उन्हें एलियंस तक समझने लगे थे। दोस्तों, आप लोगों का इस घटना के बारे में क्या कहना है, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही।